सुंदरवन एक घना जंगल था जहां सभी जंगल के जानवर रहा करते थे। वहीं जंगल के एक बड़े से पेड़ पर कई सारे पक्षी भी रहा करते, जिनमें कालू कौवा, सोनू तोता और छोटू कबूतर, जिसे प्यार से सब छोटा छतरी भी बुलाया करते थे, सभी उस पेड़ पर रहा करते। एक रोज तेज आंधी तूफान में सुंदर जंगल अब तबाह हो जाता है। पक्षियों का घोंसला टूटकर बिखर कर बिखर जाता है। जानवरों पर मुसीबत आन पड़ती है। पेड़ों की टहनियां टूट कर गिर जाती हैं। कई पेड़ तो जड़ से ही उखड़ जाते हैं। लेकिन जब आंधी थमती है तो जंगल में काफी हानि हो चुकी थी।
अरे कालू, छोटा छतरी, कहाँ हो तुम लोग? कहीं ऐसा तो नहीं आंधी के साथ तुम लोग भी उड़ गए? अरे इनका तो घोंसला भी कहीं नजर नहीं आ रहा।
तभी कालू कौवा अपना हाथ हिलाता है और उसके ऊपर उसका घोंसला गिरा हुआ था। घोंसले से निकलते हुए कालू कौवा चिंटू बंदर से कहता है,
अरे चिंटू भाई, यहाँ से मुझे निकालो, मैं तो यहाँ फंस गया हूँ। मेरे पंख पर पेड़ की टहनी लटकी हुई है।
अरे अरे कालू भाई, इस आंधी ने तो सब कुछ तबाह कर दिया। मुझे तो लगा कि कहीं तुम भी निपट तो नहीं लिए इस भारी आंधी में।
काली जुबान है तेरी, ऐसे कैसे अभी इतनी छोटी उम्र में चला जाऊंगा। वैसे तो जंगल पूरा तबाह हो चुका है, छोटा छतरी भी कहीं नजर नहीं आ रहा। आंधी से पहले हम दोनों एक दूसरे से बात कर रहे थे, लेकिन तभी तेज आंधी ने पल भर में हमको एक दूसरे की आंखों से ओझल कर दिया।
अक्खा जंगल अपन को जानता है, अपन को प्यार से जानवर लोग छोटा छतरी बोलते हैं, छोटा छतरी। ये लो, छोटा छतरी तो यहाँ है। अरे इतनी मुसीबत में भी तुझे मस्खरी सूझ रही है, जल्दी से बाहर आ जाओ और अपना घर दोबारा बना लो। कहीं ऐसा ना हो दूर दूर से पंछी यहाँ आकर घर बना ले और हम कहीं और रहने के लिए मजबूर हो।
कालू इतना कहता ही है कि तभी उसकी नजर पेड़ की टहनी पर अपना घोंसला बना रहे सोनू तोते पर जाती है।
अरे सोनू भाई, तुम तो बड़े तेज निकले, आंधी थमी नहीं कि अपना घर बसाना शुरू कर दिया।
अरे कालू भाई, ऐसी कोई बात नहीं है। दरअसल तुम तो जानते ही हो, मुझे जरा दाना पानी लेने जाना है, और मैं समय का तो कितना पक्का हूँ, ये बात तो आप भी जानते हो।
हाँ, आंधी आए, तूफान आए या धरती पलट जाए, तुम अपने काम को समय पर करते हो, चाहे कुछ भी हो जाए। चलो खैर, मुझे अपना घोंसला बनाना है।
मैं भी चला अपने खाने पीने का बंदोबस्त करने। मैं भी तो देखूं जंगल में कुछ बचा भी है या नहीं, या आंधी पके हुए फलों को झाड़ कर चली गई है और खाने को कुछ बचा हो फिर तो बड़ी दुविधा हो जाएगी।
इतना बोलकर चिंटू बंदर वहां से चला जाता है। इधर सोनू तोता अपना घोंसला बनाने के बाद छोटा छतरी से कहता है,
छोटू भाई, चलो जंगल से दाना पानी लेकर आते हैं।
घोंसला बनाने में तो मैं आपकी मदद कर ही दूँगा।
भूख तो अपन को भी बहुत तेज लगी ली है, घोंसले का क्या, वो तो अपना बनता रहेगा। अब जब बर्बादी हो ही गई है तो इस बर्बादी को समेटने में समय तो लगेगा। क्या बोलता है भाई लोग?
इतना कहकर छोटू कबूतर और सोनू तोता दाना लेने के लिए निकल पड़ते हैं। लेकिन सोनू तोता जब दाने की तलाश में इधर उधर नजर दौड़ा रहा था, तभी उसकी नजर जंगल के सबसे खतरनाक बाज टीलू पर पड़ती है, जो आकाश में अपने साथियों के साथ मंडरा रहा था।
अरे छोटू भाई, जरा इन्हें देखो, ये अपने साथियों के साथ यही क्यों मंडरा रहे हैं? कहीं इन्होंने शिकार के लिए किसी जानवर का बच्चा या फिर घायल पंछी तो नहीं देख लिया?
बात तो सौ टके की है। चल जरा अपन भी देखता है, यहाँ अपने होते हुए कौन शिकारी आयला है।
इतना कहकर छोटू कबूतर और सोनू तोता आसमान से नीचे आते हैं और एक पेड़ पर बैठकर इधर-उधर देखने लगते हैं कि आखिर टीलू बाज और उसके गैंग उस पेड़ के पास क्यों मंडरा रहे हैं। तभी छोटू कबूतर की नजर एक बहुत ही खूबसूरत पंछी पर जाती है।
बिड़ू एक नंबर, क्या बोलती जंगल, अपने जंगल में तो ऊर की परी आईली है।
अरे ये क्या बोल रहे हो छोटू भाई, कोई दिखा भी या नहीं?
आँखें हैं या बटन, सामने मटक करी नहीं दिख रही लिए तेरे को।
ये मटक कली कौन है? अब कहीं किसी के साथ तुम्हारा टाका तो नहीं भिड़ गया छोटू भाई?
अरे फ्यूज बल्ब की बत्ती, तेरे को मैं कब से वो चिड़िया दिखाई लाए, तेरे को मेरी बात समझ में नहीं आती।
अब सोनू की नजर छोटू की दिखाई हुई उस पंछी पर पड़ती है जो दिखने में बहुत खूबसूरत थी। जब वो दोनों वहां जाते हैं तो वो देखते हैं वहां एक मैना है जिसका कलर बहुत अलग था और वो इतनी सुंदर थी कि उसे देखते ही सोनू का दिल जोरों से धड़कने लगता है। लेकिन वो तो वहीं बेहोश पड़ी थी। ऐसा लग रहा था जैसे तेज आंधी के झोंकों ने उसे वहां लाकर गिरा दिया हो।
देखने में तो एकदम आइटम माफिक है, लेकिन मैं भी अपनी मटक कली को धोखा नहीं दे सकता। अगर तेरा टाका भिड़ सके तो पटा ले छोरी को।
पहले इसे होश में तो आने दो। ये कौन है, कहाँ से आई है और यहाँ कैसे पहुँची? मुझे तो इसकी बहुत चिंता हो रही है।
आपुन समझ रेला है, ये प्यार में ऐसा ही होता है।
सोनू और छोटू जो दाने लेने निकले थे, उन्हें टीलू बांस के एक पेड़ के नीचे मंडराने पर शक होता है और जब वो आसपास देखते हैं तो उन्हें एक सुंदर सी मैना दिखाई देती है जो कि असल में बहुत सुंदर थी, लेकिन उसका रंग रूप काफी अलग था। अब कुछ देर बाद जब मैना को होश आता है तब।
आ, मैं कहाँ हूँ? और तुम लोग कौन हो? आ, देखो मैं तुम लोगों को नहीं जानती। अब मैं यहाँ कैसे आई?
डरो मत, हम तुम्हारी मदद के लिए आए हैं। अगर हम तुम्हारे पास नहीं आते तो कुछ पंछी तुम्हें नोच कर खा जाते।
<laughs> मुझे अपने घर जाना है, <laughs> मुझे मेरे घर जाना है।
अपुन तेरे को तेरे घर पहुंचाएगा, तुझे डरने का नहीं।
अभी तुम हमारे साथ हमारे घर चलो, और आज से हमारी ये ज़िम्मेदारी है कि हम तुम्हारा ख्याल रखें जब तक तुम अपने घर ना लौट जाओ।
आ, आ, मैं लेकिन मैं तुम लोगों पर कैसे विश्वास कर लूं? आ, नहीं नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी। अब मैं न जाने कहाँ से चली आई हूँ। ये जंगल कितना घना है।
अब मैना को सोनू तोता और छोटू कबूतर अपने साथ अपने घोंसले में ले आते हैं। वो मैना इतनी सुंदर थी कि उसे देखकर जंगल के सभी पक्षी परेशान थे कि उससे बात कैसे की जाए। और जब कालू कौवे को पता चलता है कि सोनू के साथ एक विदेशी मैना आई है तो वो तुरंत सोनू के पास पहुंचता है।
हेलो, I am Kalu कौवा। Yeah yeah, your looks nice.
Kalu चल पीछे हो, एला मेरी ज़िम्मेदारी है। जब तक उसके घर वाले नहीं आ जाते वो मेरे घोंसले में रहेगी।
कालू देख लेगा, अपनी बहन को तू ज्यादा शाना पट्टी दिखाएगा तो अपुन तेरे को पहले ही समझा दे रहा है, तेरे लिए अच्छा नहीं होगा। ये विदेशी मैना कितनी सुंदर है, इसे एक बार तो प्रपोज करके रहूंगा। लेकिन प्रपोज तो तब करूंगा जब ये सोनू और छोटू इसके पास नहीं होंगे। लेकिन मैं इन दोनों को यहाँ से भगाऊं तो भगाऊं कैसे?
किस सोच में डूबा हुआ है? चल निकल यहाँ से। एला मेरी ज़िम्मेदारी है और जब तक उनके परिवार वाले नहीं आ जाते एला पूरी तरह से मेरी ज़िम्मेदारी है।
अरे सोनू भाई, तू तो बुरा मान रहा है। मैं तो बस यहाँ विदेशी मैना को देखने आया था कि आखिर विदेशों में पक्षी कैसे होते हैं, लेकिन ये तो बेहद सुंदर है। चलो मैं चलता हूँ, मुझे दाना लाने भी जाना है।
इतना कहकर कालू वहां से चला जाता है। लेकिन कुछ समय बाद कालू चिंटू बंदर के साथ वापस छोटू और सोनू के पास आता है और डरे हुए स्वर में उनसे कहता है,
अरे सोनू, छोटू, जल्दी चलो, जंगल में आग लग गई है और अगर उस आग को बुझाया नहीं गया तो पूरे जंगल में वो आग फैल सकती है।
हाँ जल्दी चलो, वरना वो आग पूरे जंगल में फैल जाएगी और जंगल के पेड़ पूरा जल जाएंगे। आपुड़ के जंगल में आग कौन लगाए है?
इतना कहकर सोनू और छोटू विदेशी मैना एला को वहीं छोड़ देते हैं और चिंटू बंदर के साथ जंगल की तरफ निकल पड़ते हैं। लेकिन कालू कौवा भी, जो कि पीछे पीछे उड़ रहा था, वो थोड़ी दूर जाने के बाद वापस सोनू के घोंसले में आता है, जहां विदेशी मैना तो यहीं थी।
आ, क्या हुआ? सब ठीक तो है ना? और बाकी के सब कहाँ हैं? और तुम इतनी जल्दी लौट आए? आग बुझ गई क्या?
आग तो पूरे जंगल में अब लगेगी। जब तुम मेरी हो जाओगी तो लोग हमारी जोड़ी देखकर जला करेंगे। चलो मेरे साथ, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ।
छोड़ो मेरा हाथ, वरना मैं चिल्ला दूंगी। मुझे कहीं नहीं जाना। तुम मेरा हाथ छोड़ते हो या मैं चिल्ला दूं?
देखो लैला, मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुम्हारी खूबसूरती का दीवाना हो चुका हूँ। मुझे कुछ भी नहीं पता।
इतना कहकर कालू कौवा जबरदस्ती विदेशी मैना एला को अपने साथ जंगल के दूसरे किनारे ले जाता है, जहां वो विदेशी मैना के साथ सात फेरे लेने के लिए पहले से लकड़ियां इकट्ठी करके रख चुका था। इधर चिंटू बंदर सोनू और छोटू को जंगल के बहुत दूर ले आता है, लेकिन उन्हें कहीं भी आग या धुआं नहीं दिखता। इस पर सोनू चिंटू से कहता है।
हम जंगल से बहुत दूर निकल आए हैं और यहाँ तो कहीं दूर दूर तक आग या धुआं नहीं दिख रहा। कहीं तुम मुझसे झूठ तो नहीं बोल रहे? और कालू कहाँ है?
बोलते क्यों नहीं, कालू कहाँ है? कहीं ये सब तुम दोनों की चाल तो नहीं है?
सोनू और छोटू को समझ आ जाता है कि ये कालू की चाल है विदेशी मैना से उन दोनों को दूर करने की। अब दोनों परेशान हो जाते हैं, लेकिन अपनी जी जान से वो उड़ते हुए जंगल की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन जब वो घोंसले में पहुंचते हैं तो वहां उन्हें विदेशी मैना एला का टूटा फूटा पंख दिखता है। अब वो विदेशी मैना एला को इधर उधर ढूंढने लगते हैं। तभी छोटू को एला की आवाज आती है और दोनों ही उस दिशा में बढ़ते हैं और कुछ दूर जाने पर वो देखते हैं कि कालू एला का हाथ पकड़े सात फेरे लेने की कोशिश कर रहा था।
तेरी इतनी हिम्मत, तू हमारे जंगल में आई मेहमान के साथ ऐसी हरकत कर रहा है? तुझे तो मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। अभी के अभी एला को छोड़।
बस आखिरी फेरे और लैला मेरी हो जाएगी। अक्खा जंगल अपन को छोटा छतरी के नाम से जानता है और अपन का दिमाग अगर सटकेगा तो तेरा भी हटेगा।
अब गुस्से में सोनू और छोटू दोनों ही कालू के दोनों हाथ पकड़ते हैं और उसे उस आग में धकेलने की धमकी देने लगते हैं। तभी कालू अपनी गलती की माफी मांगता है और गिड़गिड़ाता है।
मुझे छोड़ दो, मुझसे गलती हो गई, मैं ऐसी गलती दोबारा नहीं करूंगा। तुम कहो तो मैं लैला को अपनी बहन बना लूं। लैला तुम मेरी बहन हो और मैं तुम्हारा भाई। मैं हमेशा तुम्हारी रक्षा करूंगा।
विदेशी मैना एला डरी हुई थी, लेकिन वो सोनू तोते से जाने अनजाने में प्यार कर बैठती है और जब उसका परिवार उसे लेने आता है तब विदेशी मैना अपने परिवार के साथ ना जाकर सोनू के साथ अपनी जिंदगी गुजारने का फैसला लेती है और जंगल के सभी जानवर विदेशी मैना और देसी सोनू तोते की शादी में शामिल भी होते हैं।